हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ एक्सरसाइज 2.2 का क्वेश्चन नंबर 16 से, ठीक है। Find the value of each of the expression in 16 to 18 exercise means question number 16 से 18 तक हमें क्या करना है, इनकी वैल्यू निकालना है, इन एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या आएगा वो निकालना है। तो देखो सिक्सटीन में क्या है हमारे पास, sine inverse of sine two pi by three, sixteen का सॉल्यूशन कर रहे हैं। गिवन क्या है हमारे पास, sine inverse of sine two pi by three, ये हमें गिवन है, इसकी वैल्यू निकालना है। तो देखो सबसे पहले तो हमें साइन इनवर्स का रेंज हमें पता है, ठीक है। साइन इनवर्स का रेंज हमारा क्या होता है, साइन इनवर्स का रेंज, साइन इनवर्स एक्स का रेंज मीन एक्स कहाँ से कहाँ होगा, x belongs to close interval pi by two to minus pi by two to pi by two, means इसकी वैल्यू इन दोनों के बीच में आना चाहिए। डायरेक्ट हम यहाँ पे साइन और साइन इनवर्स कैंसिल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखो क्या है हमारे पास two pi by three range से बाहर है ये वैल्यू, ठीक है, माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू के बीच में नहीं है, तो इसीलिए हम इनको डायरेक्ट कैंसिल आउट नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये वैल्यू रेंज से बाहर है। तो सबसे पहले तो हमें इसको चेंज करना पड़ेगा, मीन्स इस टू पाई बाई थ्री को चेंज करके हमें इस साइन इनवर्स के रेंज में लाना पड़ेगा, तब जाके हम यहाँ से साइन साइन क्या कर सकते हैं, कैंसिल आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो कैसे लाएंगे इसको, देखो इस इक्वल टू क्या होगा हमारे पास, साइन इनवर्स ऑफ इस टू पाई बाई थ्री को मैं ऐसे लिख सकता हूँ pi minus pi by three, ऐसे लिख सकता हूँ, ठीक है। अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो three pi minus pi divided by three, तो टू पाई बाई थ्री फिर से दोबारा वही आएगा। अब यहाँ पे देखो हमें पता है sine of 180 minus theta किसके बराबर होता है हमारा, साइन थीटा के बराबर होता है, ठीक है। क्वाड्रेंट यहाँ पे बना के आप देख सकते हैं, मीन्स 180 माइनस थीटा, 180 यहाँ पे होता है तो माइनस थीटा, तो सेकंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहे हैं। सेकंड क्वाड्रेंट में साइन क्या होता है, पॉजिटिव होता है, और ऊपर से यहाँ पे पाई है, पाई और टू पाई पे क्या होता है, साइन कॉस जितने भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है वो सब चेंज नहीं होता है, ठीक है। तो साइन का साइन ही रहेगा और यहाँ पे है तो साइन का क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। तो इस इक्वल टू साइन इनवर्स क्या आएगा, sine pi by pi minus pi by three, तो साइन पाई बाई थ्री, ठीक है। तो ये साइन साइन कैंसिल आउट हो गया, क्या आएगा हमारे पास, पाई बाई थ्री आएगा इसके वैल्यू, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 भी ऐसे ही करना है। टेन इनवर्स टेन इनवर्स कब कैंसिल होगा, जब ये वैल्यू जो है ना थ्री पाई बाई फोर, ये तो बहुत बड़ा है, उसके रेंज से बाहर है, तो इसको सबसे पहले हमें टेन इनवर्स के रेंज में लाना पड़ेगा। तो टेन इनवर्स का रेंज क्या है हमारे पास, Open interval minus pi by two to pi by two है, ठीक है। साइन इनवर्स का क्या था, close interval, close interval minus pi by two to pi by two था, ठीक है। सेवनटीन्थ का क्या हमारे पास देखो, tan inverse tan three pi by four, ये हमें गिवन है, ठीक है। तो सबसे पहले रेंज ऑफ टेन इनवर्स क्या था, range of tan inverse x क्या था हमारे पास, minus pi by two to pi by two, ठीक है। ये open interval minus pi by two to pi by two, ठीक है। Open interval means pi minus pi by two भी नहीं लेना है, पाई बाई टू भी नहीं लेना है, इन दोनों के बीच में जितने भी वैल्यूज है वो हम ले सकते हैं, ठीक है। तो इसको चेंज करते हैं तो इस इक्वल टू क्या आएगा हमारे पास, tan inverse tan of pi minus pi by four ऐसे लिख सकते हैं। थ्री पाई बाई फोर को हम कैसे लिख सकते हैं, pi minus pi by four, ठीक है। अब देखो tan one eighty minus theta क्या आता है, one eighty minus theta first quadrant में ही लाई, यहाँ पे सॉरी सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करेगा ये वाला एंगल, लेकिन सेकंड में टेन हमारा क्या होता है, नेगेटिव होता है। सेकंड में तो साइन और कॉसेक ही पॉजिटिव होता है, तो ये क्या आएगा, माइनस ऑफ टेन थीटा, ठीक है, माइनस ऑफ टेन थीटा, क्योंकि पाई पे तो किसी रेशो का ये चेंज होता नहीं है, टेन है तो टेन ही रहेगा, कॉट है तो कॉट ही रहेगा, तो ये माइनस टेन थीटा आ गया। तो यहाँ पे मीन्स क्या आएगा हमारे पास, tan inverse tan pi minus pi by four की जगह क्या आएगा, minus of tan pi by four आएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे माइनस आ गया, यहाँ पे डायरेक्ट टेन इनवर्स है, तो इसको हम कट कर नहीं सकते हैं। तो सबसे पहले इस नेगेटिव को हटाएंगे। नेगेटिव को कैसे हटाएंगे, देखो हमें पता है टेन ऑफ माइनस थीटा किसके बराबर आता है, माइनस टेन थीटा के बराबर आता है, ये फॉर्मूला था, ठीक है। सिर्फ आ, किस में आ, ये वाला साइन बाहर नहीं आता है, कॉस में। कॉस माइनस थीटा क्या होता है हमारे पास, कॉस थीटा होता है, ठीक। तो अगर ये बाहर माइनस है तो इस माइनस को मैं एंगल के साथ लिख सकता हूँ, ठीक है। तो देखो ऐसे ही मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, क्या आएगा मेरा टेन इनवर्स, ये जो बाहर माइनस है ये वाला माइनस मैं एंगल के साथ लिख रहा हूँ इस तरह, तो ये क्या आएगा tan of minus pi by four, means इसको मैंने ऐसे लिखा है, माइनस कहाँ ले गया मैंने एंगल के साथ ले गया। अब मैं ये टेन कट कर सकता हूँ, ठीक है। ऊपर से एंगल मेरा इसके बीच में माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू के बीच में रेंज में लाई कर रहा है, तो ये क्या कर सकते हैं हम कट कर सकते हैं। तो ये क्या आएगा हमारा answer minus pi by four आएगा, ठीक है। तो ये हो गया इसकी वैल्यू। अब देखो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 18 हमारा। क्वेश्चन नंबर 18 में क्या है, इसकी वैल्यू फाइंड करना है हमें, tan of sine inverse three by four plus cot inverse three by two. Solution, 18th क्या है हमारे पास, tan of sine inverse three by five plus cot inverse three by two, ठीक है। तो यहाँ पे हमें इसको चेंज करके यहाँ पे टेन इनवर्स लाना है ताकि ये टेन इनवर्स और टेन क्या हो जाए हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा, तहाँ तब जाके हमें वैल्यू इसके क्या होगा पता चलेगा। तो देखो सबसे पहले हम इस साइन इनवर्स को टेन में चेंज करने के लिए क्या करते हैं, let sine inverse three by five is equal to theta मान लेते हैं हम ये थीटा के बराबर। तो ये आएगा क्या, साइन इस साइड जाके साइन थीटा किसके बराबर होगा हमारा, यहाँ पे क्या बचेगा सिर्फ थ्री बाई फाइव, ठीक है, थ्री बाई फाइव। अब देखो हमें पता है ये तो हमने टेंथ में पढ़ा था, साइन के जो दो, अ, अगर साइन थीटा के रेशियोज हमें पता है ये साइड का, तो थर्ड साइड हम आराम से निकाल सकते हैं। मान लीजिए हमारा एंगल थीटा है, ये ए बी सी है हमारा एक राइट एंगल ट्रायंगल है, तो P B P H H B S C T, यहाँ से हमारा साइन थीटा की वैल्यू क्या आता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो इसका मतलब परपेंडिकुलर हमारा कितना है थ्री, ये थ्री आएगा। परपेंडिकुलर कौन सा होता है हमारा, थीटा के ऑपोजिट साइड वाला परपेंडिकुलर होता है, और ये नाइन्टी डिग्री के ऑपोजिट साइड हाइपोटेन्यूज होता है, तो ये फाइव है। अब ये वाला साइड हम निकाल सकते हैं पाइथागोरस थ्योरम यूज करके, यहाँ से निकालते हैं। देखो क्या आएगा, A C square is equal to A B square plus B C square, ठीक है। तो ए सी हमारा फाइव है, तो five square is equal to A B हमारा कितना है, ए बी हमें फाइंड करना है, प्लस बी सी कितना है, थ्री का स्क्वायर है, तो five five twenty five is equal to A B square plus nine, तो ये आ गया ट्वेंटी फाइव, नाइन को इस साइड लाया तो minus nine A B square, ये कितना होगा फोर्टीन, ठीक, ठीक है, आ, कितना होगा हमारा सिक्सटीन होगा, ठीक, sixteen is equal to A B square. तो ये A B is equal to क्या आ गया हमारा अंडर रूट ऑफ सिक्सटीन, तो A B is equal to क्या आ गया फोर आ गया, ठीक है, स्क्वायर रूट ऑफ सिक्सटीन कितना आता है फोर, तो ये फोर आ गया। अब देखो हम टेन थीटा निकाल सकते हैं, हमें यहाँ पे टेन इनवर्स में चाहिए, तो टेन थीटा हम यहाँ से निकाल सकते हैं आराम से। तो टेन थीटा क्या आएगा, तो दिस इम्प्लाइज टेन थीटा की वैल्यू क्या आएगा, टेन थीटा क्या होता है हमारा परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर कितना है हमारा थ्री है और बेस कितना है हमारा फोर है, तो टेन थ्री थीटा कितना आएगा थ्री अपॉन फोर। तो दिस इम्प्लाइज यहाँ से अगर मैं थीटा की वैल्यू निकालूं तो क्या आएगा, theta is equal to tan inverse three by four, ठीक है। तो देखो थीटा की वैल्यू यहाँ से sine inverse three by five के भी बराबर है, थीटा की वैल्यू यहाँ से tan inverse three by five के भी बराबर है। तो देयरफॉर क्या आएगा हमारा sine inverse three by five किसके बराबर है, tan inverse three by four के बराबर है, ठीक है। मीन्स इस sine inverse three by five के जगह पे हम क्या रख सकते हैं, tan inverse three by five रख सकते हैं। Similarly cot inverse three by five cot inverse three by two है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, tan inverse two by three लिख सकते हैं, क्योंकि इसका तो डायरेक्ट फॉर्मूला है हमारे पास। अगर cot inverse x by y हो तो ये किसके बराबर आता है, tan inverse y by x के बराबर आता है, ठीक है। टेन इनवर्स में डायरेक्ट ये चेंज हो जाएगा, नीचे वाला ऊपर जाएगा, ऊपर वाला न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे cot inverse three by two two था, तो टेन इनवर्स कितना आएगा, टू बाई थ्री आएगा, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे रखते हैं हम, तो दिस इम्प्लाइज देखो क्या आ गया हमारा एक्सप्रेशन क्या है, tan inverse sorry tan of is equal to tan of sine inverse three by five plus cot inverse three by two is equal to tan of sine inverse three by five हमने यहाँ पे सॉल्व किया, किसके बराबर आ गया, tan inverse three by four के बराबर आ गया। तो ये हो गया tan inverse three by four plus cot inverse three by two, cot inverse three by two किसके बराबर आ गया, tan inverse two by three के बराबर आ गया। इस इक्वल टू यहाँ पे फिर से देखो हमारा क्या होगा, फॉर्मूला लग जाएगा tan inverse x minus sorry plus है बीच में, तो tan inverse x plus tan inverse y क्या आएगा हमारे पास, tan inverse x plus y upon one minus x y ऐसे आएगा, ठीक है। तो ये बाहर टेन, अगर हम यहाँ पे फॉर्मूला लगा दें तो क्या आएगा, tan inverse x plus y, तो three plus four upon two plus three divided by one minus x y, तो three upon four into two upon three ये आएगा, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने पे क्या आएगा, इस इक्वल टू हमारा टेन ऑफ टेन इनवर्स ये क्या आएगा, थ्री थ्री ज़ा nine plus eight divided by twelve whole divided by कितना आएगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, यहाँ पे ट्वेल्व प्लस थ्री टू ज़ा सिक्स, सॉरी बीच में माइनस सिक्स डिवाइडेड बाई ट्वेल्व, तो ये ट्वेल्व ट्वेल्व कैंसिल आउट हो गया, तो क्या आएगा tan of tan inverse eight plus nine seventeen divided by twelve minus six, तो सिक्स आ गया। तो ये टेन इनवर्स और टेन कैंसिल हो गया, क्या आ गया हमारा लास्ट में आप वैल्यू सेवनटीन अपॉन सिक्स आ गया, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 18, ठीक है।
18 ये था tan of sine inverse three by five plus cot inverse three by two, इसकी वैल्यू निकालना था। तो ये हमने सॉल्व करके यहाँ तक आ गया हमारा, ये क्या आ गया सेवनटीन बाई सिक्स के बराबर आ गया। तो इसके बाद ये आपका एक्सरसाइज कंप्लीट होता है, मीन्स ये पूरा चैप्टर।